दोस्तों नमस्कार, good morning to all dear students. Chandra Institute के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज आपका बिहार सुपर टेट वालों के लिए साइंस का ये प्रैक्टिस सेट दूसरा सेट होगा। कल मैंने आपको पहला प्रैक्टिस सेट दिया था, आज ये दूसरा सेट है। जल्दी जल्दी आप सभी लोग लाइव आ जाइए, क्लास को शेयर कर दीजिए। संख्या कल का टारगेट आपको दिया गया था कि 500 कम से कम होनी ही चाहिए आज आप लोगों की संख्या। मेरा नाम है अतुल मिश्रा। तो दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा खुशखबरी वाला न्यूज है, वो ये है कि नीचे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है जिसका नाम है बिहार ऑनलाइन एजुकेशन, और ये चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी लोग सब्सक्राइब करिए, अपने से जुड़े हुए मित्रों को भी सब्सक्राइब करवा दीजिए, क्योंकि कल से या आने वाली जो क्लासेस होंगी वो आप लोगों को उसी चैनल पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। एग्जैक्टली जितने भी मैराथन क्लासेस हैं, जितने भी प्रैक्टिस सेट्स हैं, वो सब आपको बिहार ऑनलाइन एजुकेशन में प्रोवाइड करवाया जाएगा। एकदम आपको पूरे ही जोश के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना है और करवाना भी है। आप भी करिए, अपने दोस्तों से भी करवाइए मैक्सिमम संख्या में, ताकि आपको यहां से बेहतरीन क्लासेस, वंडरफुल क्लासेस आपको प्रोवाइड करवाया जा सके। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का प्रैक्टिस सेट का पहला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर। आप लोगों की संख्या बहुत कम है, क्लास को एक बार और शेयर करिए, संख्या को बढ़ाइए जल्दी से। सवाल आपके सामने बड़ा ही महत्वपूर्ण दिया गया है। प्रश्न है कि कौन सा विटामिन जीरोप्थैल्मिया को रोकने के लिए आवश्यक होता है। आपको बताना है इस प्रश्न का उत्तर कि ऐसा कौन सा विटामिन है जो जीरोप्थैल्मिया रोग को रोकने के लिए या उसको इनहिबिट करने के लिए आवश्यक होता है। पहला है विटामिन ए, दूसरा है विटामिन बी, तीसरा है विटामिन सी और चौथा है विटामिन डी। तो आपको पता है ना कि vitamin C sorry vitamin A जिसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल, रेटिनॉल ये जो होता है ये जीरोप्थैल्मिया को रोकने के लिए आवश्यक होता है। इसलिए पहले के लिए आपका जो उत्तर सही होगा वो ए ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। विटामिन ए जो होता है वो जीरोप्थैल्मिया, जो कि आंखों से संबंधित रोग होता है, आंखों से संबंधित रोग, उसको रोकने के लिए, उसको इनहिबिट करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ए ऑप्शन आपका एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न, दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह है। प्रश्न है, हेपेटाइटिस रोग किसकी कमी के कारण होता है? बड़ा ही फेमस रोग है। हेपेटाइटिस रोग किस अंग को प्रभावित करता है? अगर ये मैं पूछूं तो आपको पता है कि ये लीवर को प्रभावित करता है, लीवर को, यानी कि ये यकृत को प्रभावित करता है हेपेटाइटिस। प्रश्न आपसे ये नहीं पूछा गया है कि हेपेटाइटिस किसको प्रभावित करता है, प्रश्न आपसे ये पूछा गया है कि हेपेटाइटिस रोग निम्न में से किसके कारण? पहला ऑप्शन विषाणुओं के कारण, दूसरा ऑप्शन जीवाणुओं के कारण, तीसरा ऑप्शन परजीवी यानी कि पैरासाइट्स के कारण, और चौथा ऑप्शन दिया है सभी यानी उपरोक्त सभी के कारण। तो जल्दी से आपको उत्तर देना है। दूसरे के लिए ए ऑप्शन आना शुरू हो गया है, पवन कुमार, दिवाकर, प्रियंका कुमारी, यानी कि पहला ऑप्शन ए ऑप्शन विषाणु आपका एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। हेपेटाइटिस जिसमें लीवर प्रभावित होता है और ये विषाणुओं से होने वाला एक रोग होता है, विषाणुओं से होता है, इसलिए यहां पर जो आपका उत्तर सही होगा वो ए ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। तीसरा प्रश्न आपके सामने ये है। प्रश्न पूछा गया है कि प्रश्न है निम्न में से कौन कार्बोहाइड्रेट का उदाहरण नहीं है? यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, उन चार ऑप्शन में से आपको चुनना है कि कौन सा कार्बोहाइड्रेट का एग्जाम्पल नहीं है। जरा तीसरे प्रश्न के लिए कमेंट करिए आप सभी लोग। प्रियंका कुमारी, रीमा यादव, आस, अंशु किरण, बबीता रानी, सुनीता, सोनम कुमारी, आप सभी लोग कमेंट करिए। पहला ऑप्शन माल्टोज, दूसरा ऑप्शन फ्रक्टोज, तीसरा ऑप्शन ग्लाइकोजन और चौथा ऑप्शन है ग्लाइसिन। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऐसा है जो कार्बोहाइड्रेट नहीं है। तो यहां पर देखिए तीसरे के लिए डी ऑप्शन ग्लाइसिन वाला आपका उत्तर यहां पर सही है। माल्टोज क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। फ्रक्टोज क्या है? ये भी कार्बोहाइड्रेट है। ग्लाइकोजन भी क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। यानी कि माल्टोज कार्बोहाइड्रेट है, फ्रक्टोज कार्बोहाइड्रेट है, ग्लाइकोजन कार्बोहाइड्रेट है, लेकिन ग्लाइसिन, ग्लाइसिन कार्बोहाइड्रेट नहीं होता। जल्दी से एक बार कमेंट करके ये भी बताइए कि ग्लाइसिन होता क्या है। अगर ग्लाइसिन कार्बोहाइड्रेट नहीं है तो ग्लाइसिन है क्या? ये कमेंट करके आपको बताना है जल्दी से। अगर आपने क्वेश्चन सुन लिया है तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि ग्लाइसिन क्या है।
ग्लाइसिन क्या होता है? जल्दी से कमेंट करिए। Priyanka Kumari, Sujeet Kumar, Kirtika Gupta, Aarti Kumari, Neetu Pandey, Sanjeet Kumar. Good morning to all. Pawan Kumar Diwakar ने लिखा है लिपिड। नहीं, ये अमीनो एसिड होता है। ग्लाइसिन एक प्रकार का अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड होता है। वेरी गुड अंशु किरण। चलिए नेक्स्ट, तीसरे के बाद चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह है। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा गलत है? आपको यहां पर गलत ऑप्शन को चुनना है। पहला है हीमोग्लोबिन, रुधिर में पाया जाता है, ये सही है। दूसरा है हृदय और पेरिकार्डियम, तो आप जानते हैं कि हृदय के ऊपर एक लेयर पाया जाता है, हमारे हृदय के ऊपर एक लेयर, एक परत पाई जाती है जिसे पेरिकार्डियम कहते हैं, तो ये भी ऑप्शन सही है। तीसरा फेफड़ा, फेफड़े के ऊपर जो लेयर पाई जाती है वो होता है प्लूरा, तो ये भी आपका सही। पहला, दूसरा, तीसरा सही। किडनी के आगे दिया है हिपैरिन, ये गलत है, यानी आपका जो यहां पर उत्तर सही होगा वो चौथे का डी ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। किडनी जो होता है वो हिपैरिन का निर्माण नहीं करता, बल्कि हिपैरिन का निर्माण लीवर करता है, याद रखिएगा, हिपैरिन का निर्माण लीवर करता है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि हिपैरिन होता क्या है, हिपैरिन क्या है, तो हिपैरिन एक प्रकार का एंटीकोगुलेंट है, यानी कि प्रति स्कंदन पदार्थ है जो रुधिर को जमने से रोकता है। हिपैरिन का निर्माण लीवर में होता है और हिपैरिन एक प्रकार का एंटीकोगुलेंट है, अर्थात ये ब्लड कोगुलेशन को, रुधिर के थक्का बनने को रोकता है रुधिर वाहिनियों में, इसलिए इसे प्रतिस्कंदन पदार्थ कहते हैं और इसका निर्माण लीवर के द्वारा होता है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक रोग है? यहां पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको बताना है कौन सा संक्रामक, संक्रामक जिसे इंग्लिश में बोला जाता है कम्युनिकेबल डिजीज, और कम्युनिकेबल डिजीज वो डिजीज होता है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में छुआछूत से, भोजन से, वायु से, जल से, सेक्सुअल इंटरकोर्स से आदि कारणों से फैलता है। कम्युनिकेबल डिजीज वो डिजीज है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्तियों में फैलता है। यहां पर देखना है कि कौन सा ऐसा रोग है जो कम्युनिकेबल डिजीज है, संक्रामक रोग है। क्या अस्थमा है या स्कर्वी है या खसरा है या मधुमेह है? अस्थमा नहीं हो सकता, अस्थमा नहीं है, स्कर्वी नहीं है, खसरा, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है मीजल्स, और ये वायरसेस के कारण होने वाला रोग होता है, और ये आपका संक्रामक रोग होता है, संक्रामक कम्युनिकेबल डिजीज होता है। इसलिए यहां पर जो आपका उत्तर सही होगा वो सी फॉर चंद्रा एग्जैक्टली सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट, अगला, अगला प्रश्न, छठवां प्रश्न। प्रश्न है कौन सा ऑप्शन यहां पर गलत है? गलत स्टेटमेंट आपको चुनना है। पहला है ट्यूबरकुलोसिस फेफड़ा, दूसरा है फाइलेरिया लसिका गांठें, तीसरा है इंसेफेलाइटिस उसके सामने हृदय, चौथा है ल्यूकीमिया रुधिर कोशिकाएं। तो यहां पर देखिए ट्यूबरकुलोसिस टीबी, टीबी में कौन सा अंग प्रभावित होता है? फेफड़ा, तो ये तो आपका सही है। फाइलेरिया, फाइलेरिया जिसे हाथी पांव एलिफेंटियासिस कहा जाता है, और इसमें लसिका गांठें यानी कि लिम्फ नोड्स प्रभावित होता है। लसिका गांठें फाइलेरिया डिजीज में प्रभावित होता है। इसका रीजन मतलब फाइलेरिया किसके कारण होता है, किसके संक्रमण से होता है, तो एक वर्म है, एक कीड़ा है जिसका नाम है वाउचेरिया बैनक्रॉफ्टी। वाउचेरिया बैनक्रॉफ्टी के कारण हमें फाइलेरिया हो जाता है और ये क्यूलेक्स मच्छर से फैलता है। क्यूलेक्स मॉस्किटो से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाता है। तो आपका ये दूसरा वाला भी क्या है, सही है, पहला भी सही दूसरा भी सही। ये देखिए इंसेफेलाइटिस, इंसेफेलाइटिस के सामने हृदय दिया है और यही गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इंसेफेलाइटिस में हृदय नहीं प्रभावित होता बल्कि मस्तिष्क ब्रेन प्रभावित होता है। इंसेफेलाइटिस वायरसेस के कारण होने वाला रोग है। इसे जापानी इंसेफेलाइटिस या जापानी बुखार भी कहा जाता है। इंसेफेलाइटिस जिसमें मस्तिष्क प्रभावित होता है। आपको गलत कथन चुनना था, इसलिए यहां पर जो आपका उत्तर सही होगा वो C option, exactly C option सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न, सातवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह है। सातवां प्रश्न पूछा है, हृदय के किस भाग से रुधिर, हृदय के किस भाग से रुधिर महाधमनी में प्रवेश करता है? महाधमनी में प्रवेश करता है। बहुत बार मैं आपको यह बता चुका हूं कि मनुष्य का हृदय जो होता है वो फोर चैम्बर्ड होता है, चार कक्षों से मिलकर के बना है। ये है राइट ऑरिकल दाहिना अलिंद, ये है लेफ्ट ऑरिकल बायां अलिंद, ये है राइट वेंट्रिकल दाहिना निलय और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल बायां निलय। यहां पर अग्र और पश्च महाशिराएं होती हैं। ऊपर वाला है अग्र महाशिरा और नीचे वाला है पश्च महाशिरा।
तो यहाँ से संपूर्ण शरीर से ब्लड आता है, फिर यहाँ से फेफड़े में जाकर के शुद्ध होता है, फिर फेफड़े से लेफ्ट ऑरिकल में आता है, लेफ्ट ऑरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है, फिर यहाँ से महाधमनी में जाता है, महाधमनी में एओर्टा में जाता है। तो देखिए महाधमनी में रुधिर कहाँ से गया है? लेफ्ट वेंट्रिकल से गया है, बाएँ निलय से गया है, बाएँ निलय से। तो देखिए कहाँ पर उत्तर है, यह है बायां निलय, यानी कि बी ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। तो महाधमनी में रुधिर जो होता है वो हृदय के बाएँ निलय से जाता है। तो यहाँ पर सातवें के लिए जो उत्तर सही होगा वो B option. Very good Jaynath Vishwakarma, Surendra Yadav, Reema Yadav, Babita Rani, Rahul Kumar, Smita Kumari, Ajay Kumar, Narsingh Kumar Saxena. Narsingh ji बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका। आठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा। प्रश्न है, टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्र होता है। अब जरा आपको यह भी तो पता होना चाहिए कि टर्नर सिंड्रोम होता क्या है। कल मैंने सिंड्रोम के बारे में एक सवाल दिया था और सिंड्रोम के बारे में मैंने आपको बताया था। क्या बताया था? मैंने आपको यह बताया था कि मनुष्य में 46 गुणसूत्र होते हैं, लेकिन कभी-कभी गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन हो जाता है। कभी-कभी गुणसूत्र कम या ज्यादा हो जाते हैं। कभी-कभी 46 से 47 यानी ज्यादा, और कभी-कभी 46 से 45 यानी कि कम हो जाता है, जिससे मनुष्यों में एक नए सिम्टम्स, एक नए लक्षण का विकास होता है, जिसे, जिसे क्या कहते हैं? सिंड्रोम कहते हैं। सिंड्रोम गुणसूत्रों की संख्या में कमी या ज्यादा होने पर या गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन होने पर जो लक्षण विकसित होता है उसे सिंड्रोम कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए टर्नर सिंड्रोम, टर्नर तो यहाँ पर यह मान लीजिए कि टर्नर साइंटिस्ट का नाम है, ये वैज्ञानिक का नाम है। टर्नर सिंड्रोम जो होता है ये महिलाओं में होता है, महिलाओं में, महिलाओं में होता है। महिलाओं की अगर नॉर्मल कंडीशन की बात करें तो आपको पता है कि अगर कोई महिला नॉर्मल है तो उसमें 46 गुणसूत्र होगा, यानी 44 ऑटोसोम। ऑटोसोम वह गुणसूत्र होता है जो स्त्री और पुरुष में समान होता है। 44 ऑटोसोम प्लस एक्स एक्स ये होता है। टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है कि गुणसूत्रों की संख्या 45 हो जाती है, यानी एक गुणसूत्र कम हो जाता है। और कौन सा गुणसूत्र कम होता है? ये 44 ऑटोसोम तो होता है, लेकिन एक एक्स होता है, एक एक्स क्रोमोसोम गायब हो जाता है, एक एक्स गुणसूत्र नहीं पाया जाता, जिससे इसमें गुणसूत्रों की संख्या 45 और जेनेटिक एक्सप्रेशन जो बनता है वो 44 ऑटोसोम प्लस एक्स जीरो बनता है। और ऐसी महिलाएँ अपूर्ण महिलाएं होती हैं, बांझ होती हैं, स्टेराइल होती हैं। और यहां पर देखिए ये बी ऑप्शन आपका दिया है 45 यानी एक्स और जीरो। बी ऑप्शन आपका एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। विकास गुप्ता ने लिखा है स्पीक अप। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने नौवां प्रश्न ये रहा। प्रश्न है, अमीनो अम्ल की अधिकांश मात्रा यूरिया में परिवर्तित कर दिया जाता है या विखंडित कर दिया जाता है कहां पर? क्या किडनी में या लीवर में या प्लीहा में या मलाशय में? तो अमो, अमोन, अमीनो अम्ल को यूरिया में बदला जाता है कहां पर? बी ऑप्शन आपका सही है, लीवर में। लीवर में अमोनिया को, सॉरी, अमीनो अम्ल को यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है और यही यूरिया को बाद में यूरिन में कन्वर्ट कर दिया जाता है किडनी में। तो यहां पर, यहां पर देखिए नौवें के लिए बी ऑप्शन आपका एग्जैक्टली सही है। Very good Pawan Kumar Diwakar, A K Rawat, Priyanka Kumari, Sarita Yadav, Anshu Kiran, Tanuraj, B option सही है। प्रियंका कुमारी ने यहां पर ए ऑप्शन दिया है, सांभवी कुमारी ने ए ऑप्शन गलत है, A option, B option liver में ही यूरिया में बदला जाता है। और बार बार आपसे सवाल पूछा जाता है कि यूरिया का निर्माण कहां पर होता है, तो याद रखिएगा यूरिया का निर्माण लीवर में होता है, लीवर में। और जिस प्रोसेस के थ्रू, जिस प्रक्रिया के द्वारा यूरिया का निर्माण होता है उसे क्रेब्स हैंसलेट चक्र भी कहा जाता है। क्रेब्स हैंसलेट चक्र, हैंसलेट चक्र कहा जाता है। और आपसे यही सवाल पूछा जाता है कि मनुष्य में क्रेब्स हैंसलेट चक्र कहां पर होता है, तो मनुष्य में क्रेब्स हैंसलेट चक्र लीवर में होता है। और क्रेब्स हैंसलेट चक्र साइंटिस्ट का नाम है और इन्होंने ही बताया था कि यूरिया चक्र इसी को कहा जाता है और यूरिया का निर्माण लीवर में होता है। तो बी ऑप्शन आपका एग्जैक्टली सही ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न, दसवां प्रश्न आपके सामने ये है। प्रश्न है, किसने रैबिस के टीके की खोज की थी? रैबिस के टीके की खोज किसने किया था? लुइस पाश्चर ने किया था, याद रखिएगा। लुइस पाश्चर ने रैबिस के टीके की खोज किया था। यहां पर सी ऑप्शन आपका सही ऑप्शन है। ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने, पौधों के अंगों का प्रकाश की दिशा में गमन कहलाता है? तो ये आपका फोटोट्रॉपिज्म, यहाँ पर फोटोपेरियोडिज्म दिया है, तो यहाँ पर आप इसको सही कर लीजिए। फोटोट्रॉपिज्म आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, ए ऑप्शन। फोटो का मतलब होता है लाइट और ट्रॉपिज्म का मतलब होता है उसकी ओर। तो प्रकाश की दिशा में जो वृद्धि होती है वो है फोटोट्रॉपिज्म। ये जियोट्रॉपिज्म जो होता है ये गुरुत्व बल की दिशा में, ये गुरुत्व बल की दिशा को शो करता है। कीमोट्रॉपिज्म जो होता है ये रासायनिक पदार्थ यानी केमिकल्स को शो करता है। और हाइड्रोट्रॉपिज्म जो होता है ये वाटर को यानी कि जल को, यानी जब प्रकाश की दिशा में गमन करेगा तो फोटोट्रॉपिज्म, जब गुरुत्व बल की दिशा में वृद्धि करेगा तो गुरु, जियोट्रॉपिज्म, जब किसी रासायनिक पदार्थ की दिशा में करेगा तो कीमोट्रॉपिज्म, और जब जल की दिशा में करता है पौधे का कोई अंग गमन तो उसे हाइड्रोट्रॉपिज्म कहा जाता है। तो ग्यारहवीं का ए ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन होगा। बारहवां प्रश्न आपके सामने ये है, प्रश्न है कि कौन सा हार्मोन महिलाओं में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है? द्वितीयक लैंगिक लक्षण वो लक्षण होते हैं जिससे आप किसी महिला को पहचान पाते हैं कि ये महिला है बाहर से, पुरुष को पहचान पाते हैं कि वो पुरुष है। जैसे पुरुषों में दाढ़ी मूछ का आना, महिलाओं में दाढ़ी मूछ का ना आना, पुरुषों में कंधे का चौड़ा हो जाना, महिलाओं में कंधे का पतला हो जाना, ये आदि लक्षण सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के अंतर्गत आते हैं। प्रश्न है कौन सा हार्मोन महिलाओं में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर को डेवलप करता है? तो एस्ट्रोजन हार्मोन, ए ऑप्शन, और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, यानी कि ये दोनों, इसलिए यहां पर जो डी ऑप्शन होगा, ए एंड बी, ये दोनों सही ऑप्शन है। एग्जैक्टली अपनी संख्या को बढ़ाइए, क्लास को शेयर करती रहिए। डी ऑप्शन यहां पर सही है, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन दोनों रिस्पॉन्सिबल होती हैं। कभी-कभी कुछ सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर को प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन भी डेवलप करता है, अर्थात ओवरी को डेवलप करने के लिए प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है। अब आते हैं नेक्स्ट अगले प्रश्न पर। तेरहवां प्रश्न, प्रश्न है मनुष्य का दंत सूत्र क्या है? बहुत ज्यादा फेमस प्रश्न है ये, बहुत ज्यादा फेमस प्रश्न है। और पहला ऑप्शन आपके सामने दिया है two one two three upon two one two three. मनुष्य में चार प्रकार के दांत इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर पाया जाता है। तो ये है इंसीजर, ये है कैनाइन, ये है प्रीमोलर और ये है मोलर। इंसीजर की संख्या ऊपर चार, नीचे भी चार।
कैनाइन की संख्या ऊपर दो, नीचे भी दो, प्रीमोलर की संख्या ऊपर चार, नीचे भी चार, मोलर की संख्या ऊपर छह, नीचे भी छह। इसे पेयर्स में चेंज कर दीजिए, जोड़ी में बदल दीजिए। जोड़ी में बदलने के लिए दो से भाग देना पड़ेगा। ऊपर दो से भाग दीजिए, two one two three upon two one two three. दो से भाग देने के बाद ये ए ऑप्शन आपका यहां पर two one two three upon two one two three दिया है। ए ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। वेरी गुड, आप लोगों ने भी ए ऑप्शन की झड़ी लगा दिया है। अगला प्रश्न, चौदहवां प्रश्न, प्रश्न है निम्न में से कौन सा विटामिन, कौन सा विटामिन डीएनए के निर्माण के लिए तथा कोशिका विभाजन के लिए आवश्यक होता है? बी नाइन, जिसका नाम होता है फोलिक एसिड, और ये विटामिन जो होता है वो डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए के निर्माण के लिए और कोशिकाओं के विभाजन के लिए आवश्यक होता है। इसलिए यहां पर जो आपका उत्तर सही होगा वो सी ऑप्शन एग्जैक्टली सही होगा। पंद्रहवां प्रश्न, प्रश्न है कि वयस्कों में विटामिन डी की कमी हो जाने पर कौन सा रोग होता है? बड़ों में अगर विटामिन डी की कमी हो गई तो कौन सा रोग होगा? तो विटामिन डी की कमी अगर बड़ों में हो जाता है तो ऑस्टियोमलेकिया हो जाता है, ऑस्टियोमलेकिया। तो यहां पर आपका डी ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, जिसमें हड्डियां टेढ़ी और कमजोर हो जाती हैं। अगर विटामिन डी की कमी वयस्क में ना पूछ करके बच्चों में पूछता कि बच्चों में अगर कमी हो जाएगी तो कौन सा रोग होगा, तब वहां पर आपका उत्तर रिकेट्स सही हो जाता, रिकेट्स। सोलहवां प्रश्न, सोलहवां प्रश्न है कि कोरोना वायरस के टेस्ट का नाम क्या है? तो आरटी पीसीआर टेस्ट, री reverse transcription polymer chain reaction test, C option आपका यहां पर सही ऑप्शन है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा विटामिन कोलेजन के निर्माण के लिए आवश्यक होता है? कोलेजन, कोलेजन क्या होता है? तो कोलेजन जो होता है ये घाव को भरने के लिए आवश्यक होता है, घाव को भरने के लिए आवश्यक होता है। तो यहां पर देखिए सी ऑप्शन दिया है, सी ऑप्शन यानी कि विटामिन सी जो होता है, सॉरी सी ऑप्शन नहीं, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन जहां पर विटामिन सी दिया है, विटामिन सी जो होता है वो घाव को भरने के लिए या कोलेजन के निर्माण करने के लिए जरूरी होता है। तो यहां पर जो आपका उत्तर सही होगा सत्रहवें में वो डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, निम्न में से विषम चुनिए, यानी कि कौन सा सबसे अलग है, आपको इसका चुनाव करना है। पहला है डेंगू, दूसरा है मलेरिया, तीसरा है निद्रा ज्वर और चौथा है फाइलेरिया।
देखिए डेंगू, डेंगू जो होता है ये मच्छर के काटने से होता है। मलेरिया जो होता है ये भी मच्छर के काटने से होता है। निद्राज्वर जो होता है वो मच्छर के काटने से नहीं होता। फाइलेरिया जो होता है ये मच्छर के काटने से होता है। निद्रा ज्वर का जो वाहक होता है वो सीसी फ्लाई होता है, सीसी फ्लाई। तो यहां पर आपका सी ऑप्शन सही है, यही क्या है, विषम है। बाकी तीन तो मच्छर के काटने से होता है। तो अठारहवें का सी ऑप्शन सही है। अगला बीसवां, उन्नीसवां प्रश्न, प्रश्न है कौन सा हार्मोन ब्लड प्रेशर यानी कि बीपी को कंट्रोल करता है? कौन सा हार्मोन बीपी को कंट्रोल करता है? तो ये है एड्रेनालिन हार्मोन। ए ऑप्शन आपका सही है। एड्रेनालिन हार्मोन को इमरजेंसी हार्मोन कहते हैं क्योंकि ये आपातकालीन परिस्थितियों में निकल करके जब हम बहुत ज्यादा भयभीत हो जाते हैं, बहुत ज्यादा हम क्रोधित हो जाते हैं, बहुत ज्यादा हम इमोशनली अपसेट हो जाते हैं, तो उस समय निकल करके ये हमारे बीपी को, हमारे हार्ट बीट को कंट्रोल करता है, इसलिए इसे इमरजेंसी हार्मोन कहते हैं। ए ऑप्शन यहां पर बिल्कुल सही ऑप्शन है। और इस हार्मोन का निर्माण अगर आपसे पूछ ले कहां से होता है, तो इस हार्मोन का निर्माण एड्रेनल ग्लैंड से होता है, एड्रेनल ग्लैंड से। नेक्स्ट बीसवां प्रश्न, बीसवां प्रश्न, छोटी आंत में प्रोटीन पाचक एंजाइम कौन कौन सा है? छोटी आंत में प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम, देखिए यहां पर चार एंजाइम का नाम दिया है। पहला है पेप्सिन, ये प्रोटीन को पचाता है। दूसरा है रेनिन, ये भी प्रोटीन को पचाता है। खासकर दूध में उपस्थित केसिन प्रोटीन का पाचन जो होता है वो रेनिन एंजाइम करता है। ट्रिप्सिन, ये भी प्रोटीन को पचाता है। और लाइपेज, ये वसा को पचाता है। तो आपका डी ऑप्शन तो नहीं होगा। तीन ऑप्शन दिया है, पेप्सिन, रेनिन, ट्रिप्सिन, ये तीनों प्रोटीन को पचाते हैं। लेकिन प्रश्न पूछा है छोटी आंत में, तो ये देखिए पेप्सिन और रेनिन ऊपर के ये दोनों जो होते हैं ये आमाशय में प्रोटीन को पचाते हैं। आमाशय में प्रोटीन का पाचन कौन करता है? तो आमाशय में प्रोटीन का पाचन पेप्सिन और रेनिन एंजाइम करता है। पेप्सिन और रेनिन एंजाइम जो होता है वो आमाशय में प्रोटीन का पाचन करता है, लेकिन ट्रिप्सिन एंजाइम जो होता है वो छोटी आंत में प्रोटीन का पाचन करता है। और यही आपसे पूछा था, इसलिए आपका जो उत्तर सही होगा वो सी ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन, बीसवें का सी ऑप्शन। कुछ लोगों ने यहां पर पेप्सिन दिया है, कपिल देव, तनु राज, यहां पर कुछ लोगों ने ए ऑप्शन दिया है, बिल्कुल ए ऑप्शन देने वालों ध्यान से देख लीजिए, सी ऑप्शन यहां पर सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने ये है, प्रश्न है कि सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है? तो आपको पता है कि मनुष्य में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। ये मोलर मनुष्य में नहीं पाई जाती, इसको हटा दीजिए। सबलिंगुअल, सब लिंगुअल ये एक प्रकार की लार ग्रंथि है। अधोहनु जिसे सब मैक्सिलरी कहा जाता है, सब मैक्सिलरी, और पैरोटिड ये सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है, लार्जेस्ट सलेवरी ग्लैंड होती है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है जो कि कान के नीचे पाई जाती है। तो यहां पर आपका सी ऑप्शन सही होगा। पैरोटिड नामक लार ग्रंथि सबसे बड़ी लार ग्रंथि है जो कि कान के नीचे पाई जाती है। 21वें का सी ऑप्शन सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न, बाईसवां प्रश्न, प्रश्न है कि हिस्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? हिस्टोलॉजी के अंतर्गत ऊतकों का अध्ययन किया जाता है, बी ऑप्शन सही है। और बाई चैट एक साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है बाई चैट को फादर ऑफ हिस्टोलॉजी, ऊतक विज्ञान का जनक कहा जाता है, याद रखिएगा। और ऊतक किसे कहते हैं? तो कोशिकाओं का ऐसा समूह जो कार्य की दृष्टि से समान हो, यानी वे कोशिकाएं जो एक ही काम को करती हैं, कोशिकाओं का ऐसा समूह जो फंक्शनली सिमिलर हो, कार्य की दृष्टि से समान हो, उन्हें ऊतक कहा जाता है। और the branch of science which deals with the study of tissues, विज्ञान की वो शाखा जिसके अंतर्गत को ऊतकों का अध्ययन किया जाता है उसे हिस्टोलॉजी कहते हैं। बी ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। तेईसवां प्रश्न, निम्न में से सबसे तीव्र एंजाइम कौन सा है? सबसे तेज अभिक्रिया करने वाला एंजाइम कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम सबसे फास्टेस्ट एंजाइम होता है, इसे फास्टेस्ट एंजाइम कहते हैं। और ये ब्लड में पाया जाता है, ब्लड में, और ये कार्बन डाइऑक्साइड के संवहन में भाग लेता है। कौन? ये एंजाइम, और सबसे तेज काम करने वाला एंजाइम होता है। बहुत बार पेपर में आया हुआ प्रश्न है। अगला प्रश्न, माधुरी वर्मा जी ने लिखा है group of cell known as tissue. Very good Madhuri Verma ji, लेकिन यहां पर आपका डेफिनेशन हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। Group of cell which have same function, ऐसी कोशिकाओं का समूह जिनका कार्य समान हो, उन कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। चलिए वेरी गुड। अगला चौबीसवां प्रश्न, चौबीसवां प्रश्न है मनुष्य मानव शरीर में सबसे बड़ी सिरा कौन सी है? तो सबसे बड़ी सिरा पश्च महासिरा, बी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन।
पच्चीसवां प्रश्न, प्रश्न है मनुष्य में या निम्न में से किसे, निम्न में से किसे हृदय का हृदय कहा जाता है? S A node, S A node जिसका पूरा नाम है साइनो ऑरिकुलर नोड, इसे हृदय का हृदय कहा जाता है क्योंकि ये हृदय स्पंदन की शुरुआत करता है, हार्ट बीट को इनिशिएट करने का काम, शुरू करने का काम एसए नोड करता है, इसलिए इसे heart of heart, B option सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न, छब्बीसवां प्रश्न, प्रश्न है कि एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन, एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन का स्रावण होता है किडनी, ए ऑप्शन सही है, और ये रुधिर के निर्माण में भाग लेता है, रुधिर के निर्माण में भाग लेता है कौन सा? एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन, तो यहां पर ए ऑप्शन सही ऑप्शन है। सत्ताईसवां प्रश्न, हड्डियों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो हड्डियों में ऑसिन प्रोटीन पाया जाता है, ऑसिन, ऑसिन प्रोटीन, इसीलिए हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। आपसे यह भी सवाल पूछा जा सकता है कि स्टडी ऑफ बोन, हड्डियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो स्टडी ऑफ बोन जो होता है वो ऑस्टियोलॉजी कहलाता है, और हड्डियों में ऑसिन प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए यहां पर ए ऑप्शन आपका सही है। ये कॉन्ड्रिन प्रोटीन जो होता है ये कार्टिलेज में पाया जाता है, यानी उपास्थियों में पाया जाता है, उपास्थियों में, उपास्थियों में पाया जाता है कॉन्ड्रिन प्रोटीन। आपसे हड्डियों के बारे में पूछा था, इसलिए ए ऑप्शन सत्ताईसवें का ए ऑप्शन एग्जैक्टली सही ऑप्शन है। अट्ठाईसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा खरपतवार नाशी का उदाहरण है? सोडियम क्लोराइड नहीं है, पोटेशियम परमैंगनेट नहीं है, ब्लीचिंग पाउडर नहीं है, बचा कोई नहीं। डी ऑप्शन आपका सही है, यानी इसमें से कोई भी खरपतवार नाशी नहीं है, कोई भी खरपतवार नाशी नहीं है। डी ऑप्शन आपका यहां पर सही ऑप्शन होगा। उनतीसवां प्रश्न, धान के खेत से, धान के खेत से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? तो यहां पर आपका नाइट्रोजन, ए ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट तीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषण का जैव सूचक है? तो निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषण का जैव सूचक है? तो वो होगा लाइकेन। लाइकेन के बारे में आप जानते हैं कि ये कवक और शैवाल का सहजीवी रूप होता है, और जब वायु में, वायु में सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण होने पर यह काला पड़ने लगता है, इसलिए लाइकेन को वायु प्रदूषण का प्राकृतिक सूचक कहा जाता है। ए ऑप्शन सही ऑप्शन होगा।
इकतीसवां प्रश्न। प्रश्न है, निम्न में से मनुष्य में पाई जाने वाली ग्रंथि है जो अंतःस्रावी और बहिस्रावी दोनों होती है। यानी ऐसी कौन सी ग्लैंड है जो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों है? अंतःस्रावी ग्रंथियाँ वो ग्रंथियाँ होती हैं जो हार्मोन का निर्माण करती हैं, और बहिस्रावी ग्रंथियाँ वो ग्रंथियाँ होती हैं जो एंजाइम का निर्माण करती हैं। तो हमारे शरीर में पैंक्रियाज पैंक्रियाज यानी सी ऑप्शन सही है। पैंक्रियाज जिसे हिंदी में अग्नाशय कहा जाता है, ये एंजाइम और हार्मोन दोनों का निर्माण करता है, इसलिए यहाँ पर जो आपका उत्तर सही होगा वो पैंक्रियाज सही है। अग्नाशय अंतःस्रावी भी है अर्थात हार्मोन भी बनाता है, और पैंक्रियाज बहिस्रावी भी है अर्थात एंजाइम का भी प्रोडक्शन करता है। नेक्स्ट बत्तीसवां प्रश्न। प्रश्न है, निम्न में से किस जीव में श्वेत रुधिर होता है? अर्थ ऐसा कौन सा जीव है जिसमें श्वेत रुधिर होता है? तो आपका उत्तर कॉकरोच सही है, इसमें श्वेत रुधिर होता है। तो दोस्तों ये था आज का प्रैक्टिस सेट। कैसा लगा जरूर बताइएगा। कल फिर इसी टाइम पर उपस्थित होऊँगा। संख्या आप लोग बढ़ाइए, संख्या आप लोग नहीं बढ़ाते हैं तो मजा नहीं आता है। एक बार यही संख्या 1200, 1300, 1400 करके देखिए, फिर जो परफॉर्मेंस होगा वो आपको अच्छा लगेगा। तो दोस्तों कल फिर उपस्थित होऊँगा 11 बजे। आज के लिए केवल इतना ही। क्लास कैसी लगी, प्रैक्टिस सेट कैसा लगा जरूर बताइए। Thank you so much and have a nice day. Thank you so much.